खैरात में मिलती अगर कामयाबी तो हर शख्स कामयाब होता, फिर ना कदर होती किसी के हुनर की और ना ही कोई शख्स लाजवाब होता। जी हाँ दोस्तों, किस्मत से सिर्फ अभिषेक बच्चन बना जा सकता है, अमिताभ बच्चन नहीं। अगर आप मेहनत से, मेहनत के दम पर सफलता प्राप्त करते हैं तो आपकी कदर ज़रूर होगी, लेकिन खैरात में मिली कामयाबी उसकी न तो कोई कदर होती है ना कोई इज्जत होती है। Hello and welcome to SK Barala study. देखिए इस वीडियो में हम हिंदी व्याकरण के तीस महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे और देखिए सारे के सारे प्रश्न पिछले एग्जामों में जो पूछे गए हैं उसी पैटर्न पर आधारित है, तो आपको वीडियो अंत तक देखना है। इससे आपकी तैयारी का पता लगेगा कि कितनी आपकी तैयारी है और तीस में से आपको कितने क्वेश्चन आ रहे थे आप कमेंट करके ज़रूर बताना। हर क्वेश्चन का आंसर एक बार खुद से ट्राई करना और उसका कमेंट करते हुए साथ में चलना है आपको। और अंत में तीस में से आपको कितने क्वेश्चन आ रहे हैं वो भी आप कमेंट करके ज़रूर बताना। तो देखिए अगर शुरुआत करें पहले प्रश्न से, क्या कह रहा है पहला प्रश्न अपने, नायक शब्द में कौन सी संधि हो जाएगी? नायक शब्द में अपने कौन सी संधि है? दीर्घ संधि, अयादि संधि, वृद्धि संधि या फिर व्यंजन संधि। क्या हो जाएगा इसका आंसर आप कमेंट करके बताइए। तो देखिए नायक की अगर बात करें, आपने संधि पढ़ी होगी अच्छी तरीके से, अब तो एग्जाम भी काफ़ी नज़दीक आ गया है तो आपको पता होगा। नायक की अगर बात करें तो इसमें कौन सी संधि है अपने, तो इसका आंसर अपने क्या हो जाएगा, अयादि संधि हो जाएगा। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर। देखिए इसका अगर संधि विच्छेद देखें तो इसका संधि विच्छेद क्या होता है, नई धन अक, नई धन अक नायक होता है। देखिए अयादि संधि में आपने नियम पढ़ा होगा, ए के बाद अगर कोई विजातीय स्वर यानी कि भिन्न स्वर आए, यहाँ पर स्वर कौन सा आ रहा है अपने आगे अ आ रहा है, तो आई के बाद अगर अ आ रहा है तो इसका क्या बन जाएगा अपने आय बन जाएगा, आय। तो आगे ये आधा न आय धन क, तो ये नायक हो जाएगा इसे। तो अपने अयादि संधि इसमें कौन सी संधि है, अयादि संधि, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा विकल्प व्यंजन संधि का उदाहरण नहीं है? तो देखिए इस तरह के प्रश्न काफी पूछे जाते हैं, ऐसे क्वेश्चन में आपको थोड़ा डीप नॉलेज होगा तभी आप कर पाओगे। देखिए अगर बात करें व्यंजन संधि का उदाहरण कौन सा नहीं है, दिगंत की अगर बात करें दिगंत, तो देखिए ये अपने व्यंजन संधि का उदाहरण है और अपने इसका संधि विच्छेद अगर पूछा जाए तो दिक धन अंत इसका संधि विच्छेद होता है। उत्तीर्ण की अगर बात करें तो ये भी अपने व्यंजन संधि का उदाहरण है और इसका संधि विच्छेद क्या होता है अपने उदधन, उदधन तीर्ण होता है। वागीश की अगर बात करें तो ये भी अपने व्यंजन संधि का उदाहरण है, वाक धन ईश इसका संधि विच्छेद होता है। लेकिन देखिए अध्याय, अध्याय का अगर संधि विच्छेद देखें तो क्या होता है इसका संधि विच्छेद, अध्याय में अपने ये अधि उपसर्ग है, अधि उपसर्ग और आगे अपने आय, ये मिलकर क्या बनता है अपने अध्याय बनता है। और इसमें संधि कौन सी अपने, कौन सी अपने ये यण संधि का उदाहरण है, यण संधि का। तो अपने अध्याय में व्यंजन संधि नहीं है, बाकी सभी में व्यंजन संधि है। तो ऑप्शन डी हो जाएगा एकदम करेक्ट आंसर, ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। अधि धन आय ये बनता है अपने अध्याय। ई के बाद अगर विजातीय स्वर आए तो अपने क्या हो जाता है, ये यह हो जा, यह हो जाता है यह। तो आप ध्यान रखें।
ऑप्शन डी है इसका करेक्ट आंसर, ये यण संधि का उदाहरण है। अगला प्रश्न है, परिणाम शब्द का उचित संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? तो देखिए परिणाम शब्द में अगर देखें तो उचित संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? देखिए यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक है, यहाँ पर ये प्लस का चिन्ह ये टाइप नहीं हुआ है, तो आप ये ध्यान रखें। तो देखिए परिणाम का अगर देखें संधि विच्छेद क्या होता है अपने, ये होता है अपने परिधन नाम, ऑप्शन बी परिधन नाम। देखिए परिणाम देखते हैं आप, हम आधे बच्चे तो कम, कम से कम ये फिफ्टी परसेंट बच्चे तो ये आंसर लगा रहे होंगे, परिहधन नाम हो जाएगा विसर्ग संधि। लेकिन देखिए विसर्ग संधि नहीं है, ये अपने व्यंजन संधि का उदाहरण है। व्यंजन संधि का परिधन नाम परिणाम होता है, तो ऑप्शन बी है एकदम करेक्ट आंसर, व्यंजन संधि का उदाहरण है। अगला प्रश्न है, निम्न में से विदेशी भाषा के उपसर्ग से युक्त शब्द कौन सा है? तो देखिए ऐसा कौन सा शब्द है जो अपने विदेशी भाषा के उपसर्ग से बना है? अवतार, अनबन, अधपका या कुमार्ग, क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए अनबन, अधपका, कुमार्ग ये अपने देसी भाषा के शब्द हैं, मतलब अन उपसर्ग, अध उपसर्ग, कु उपसर्ग ये अपने देसी भाषा के उपसर्ग हैं। लेकिन देखिए विदेशी भाषा का अगर उपसर्ग देखें तो औ उपसर्ग, औ के बाद ये तार आ रहा है, तो औ उपसर्ग क्या है? अपने विदेशी भाषा का उपसर्ग है, तो अपने ये हो जाएगा एकदम सही आंसर, ऑप्शन ए है इसका करेक्ट आंसर। औ का उपसर्ग का अगर मतलब देखें तो क्या होता है? बुरा या हीन, बुरा या हीन इसका अर्थ होता है। तो अवतार अपने इसमें औ उपसर्ग है और विदेशी भाषा का उपसर्ग है, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन पाँच, सामने पास विशेष के अर्थ में किस उपसर्ग का प्रयोग किया जाता है? तो देखिए इन चारों में कौन सा उपसर्ग है जिसका अर्थ अपने सामने, पास या विशेष के अर्थ में प्रयुक्त प्रयुक्त होता है? तो देखिए प्रति, सम, नि या अभी, क्या हो जाएगा इसका आंसर? ये हो जाएगा अपने अभि उपसर्ग। अभि उपसर्ग अपने इसका अर्थ होता है सामने, पास या विशेष के अर्थ में इसका प्रयोग किया जाता है। जैसे अपने देखें अभिवादन, अभिवादन में अपने कौन सा उपसर्ग है? अभि उपसर्ग है। अभिज्ञान, अभिज्ञान में अपने कौन सा उपसर्ग है? ये भी अपने अभि उपसर्ग है। इसी प्रकार अभिनेता, अभिनेता में भी अपने अभि उपसर्ग हैं। तो आप ध्यान रखें ये अपने सामने, पास या विशेष के अर्थ में होता है इसका प्रयोग, ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है क्वेश्चन छः, प्रारब्ध शब्द में उपसर्ग कौन सा हो जाएगा? तो देखिए प्रारब्ध, देखिए आपको ढंग से अगर संधि आती है संधि, तो आधे से ज़्यादा उपसर्ग आप संधि विच्छेद करके पता कर लेंगे। देखिए जैसे प्रारब्ध में अगर देखें तो कौन सा उपसर्ग है अपने, पहले अगर संधि करें तो प्रधन आरब्ध, प्रधन आरब्ध इसका संधि विच्छेद होता है, प्रधन आरब्ध, तो उपसर्ग कौन सा हो जाएगा इसमें? प्र हो जाएगा। तो ऑप्शन बी है इसका करेक्ट आंसर, प्रधन आरब्ध ये इसका संधि विच्छेद होता है।
अगला प्रश्न है, कृत प्रत्यय किस शब्द में नहीं है? तो देखिए चढ़ाई, लड़ाई, चालक या गंवार, इनमें कृत प्रत्यय किसमें नहीं है अपने? तो देखिए कृत प्रत्यय क्या होता है अपने? क्रिया या फिर धातु के अंत में जो प्रत्यय लगते हैं, क्रिया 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 या फिर धातु के अंत में जो प्रत्यय लगते हैं उसको कृत प्रत्यय बोलते हैं। और तद्धित प्रत्यय ये अपने लगते हैं आ, किसी संज्ञा सर्वनाम विशेषण के अंत में लगते हैं तद्धित प्रत्यय। तो आप ध्यान रखिए कृत प्रत्यय किसमें अपने? चढ़ाई, तो देखिए चढ़ना क्या होता है, एक तरह से क्रिया होती है, तो इसमें कृत प्रत्यय हैं। लड़ाई में भी कृत प्रत्यय हैं। चालक यानी कि चाल धन अक, चाल क्या होती है अपने क्रिया होती है, तो इन तीनों में कृत प्रत्यय हैं, लेकिन गवार में अपने कृत प्रत्यय नहीं है। गवार का अगर देखें तो इसका मूल शब्द क्या है अपने? गांव, और गांव में आर अगर प्रत्यय जोड़े, आर प्रत्यय, तो क्या बनता है अपने? गवार बनता है। तो ये अपने तद्धित प्रत्यय हैं, तद्धित प्रत्यय, बाकी सभी कृत प्रत्यय हैं। तो ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है, पछतावा शब्द में प्रत्यय कौन सा हो जाएगा? तो देखिए पछतावा शब्द में अगर देखें तो मूल शब्द इसमें क्या है? पछता, पछता धन आवा, आवा इसमें प्रत्यय हैं। काफ़ी सारे इसमें आ लगा रहे होंगे लेकिन आ नहीं, इसमें आवा प्रत्यय है। पछता धन आवा पछतावा होता है, तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। पछता धन आवा पछतावा, ऑप्शन सी। क्वेश्चन नौ है, कन्यादान समस्त पद का उपयुक्त विग्रह क्या हो जाएगा? इसका क्या आंसर हो जाएगा? तो देखिए कन्यादान का शाब्दिक अर्थ अगर देखें तो क्या होता है कन्यादान? तो देखिए एक तरह से कन्या का दान कर दिया है कन्यादान। तो देखिए कन्या के लिए दान नहीं होगा, काफी सारे मन में अपने चल रहा होगा कन्या के लिए दान इसका विग्रह होगा, लेकिन देखिए कन्या का दान होता है, कन्या के लिए दान नहीं होता है, कन्या का दान होता है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है। इसमें संबंध तत्पुरुष समास है, संबंध तत्पुरुष समास हो जाएगा इसमें करेक्ट आंसर। देखिए पिछले वीडियो में हमने ऐसा ही एक प्रश्न देखा था, परीक्षा भवन, परीक्षा भवन ये देखा था। तो देखिए इसमें तो हमने क्या देखा था, परीक्षा का भवन नहीं होता है, परीक्षा भवन में क्या होता है, परीक्षा के लिए भवन होता है। लेकिन कन्यादान में क्या होता है, कन्या का दान होता है। जैसे हमने देखा था हवन सामग्री, तो हवन के लिए सामग्री होता है, हवन के लिए। विद्यालय, तो विद्या के लिए आलय होता है। इन सभी में अपने क्या है, परीक्षा भवन, हवन सामग्री, विद्यालय, इनमें अपने संप्रदान तत्पुरुष समास है। लेकिन देखिए कन्यादान में अपने कन्या का दान होता है, संबंध तत्पुरुष समास होता है। तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन दस है, निम्न में से अव्ययी भाव समास का उदाहरण क्या है? तो देखिए इन चार ऑप्शन में अगर देखें तो अव्ययी भाव समास का क्या हो जाएगा उदाहरण? तो देखिए आत्मनिर्भर, अस्थिर, नगण्य या फिर नियंत्रण। तो देखिए इनका अगर समास विग्रह करके देखें तो देखिए क्या हो जाएगा इसका, आत्मनिर्भर मतलब आत्मा पर निर्भर, यानी कि स्वयं पर निर्भर, आत्मनिर्भर। तो इसमें तो अपने तत्पुरुष समास है, तत्पुरुष समास। अस्थिर और नगण्य अगर देखें तो देखिए जिसमें निषेध का भाव होता है, निषेध का भाव, उसमें नए तत्पुरुष समास होता है। अस्थिर मतलब न स्थिर और नगण्य मतलब न गण्य, तो इन दोनों में क्या है अपने नए तत्पुरुष समास है। लेकिन देखिए नियंत्रण में अगर देखें नियंत्रण, तो नियंत्रण में अपने अव्ययी भाव समास है। ऑप्शन डी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। और इसका अगर देखें तो क्या हो जाएगा इसका, ठीक तरह से यंत्रण, ठीक तरह से यंत्रण नियंत्रण होता है। तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर है। इसमें अव्ययीभाव समास है। तो देखिए नी इसमें क्या है अपने, ये उपसर्ग है इसमें, तो ठीक तरह से यंत्रण हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन ग्यारह है, निम्न में से कौन सा कर्मधारय समास का उदाहरण नहीं है? तो देखिए इसमें कर्मधारय समास का उदाहरण कौन सा नहीं है, क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए चरम सीमा, नीलाकाश, धर्माधर्म या फिर बदबू, क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए कर्मधारय समास में विशेष विशेषण का संबंध होता है, विशेषण विशेष्य का संबंध। तो देखिए विशेषण क्या होता है, विशेष्य क्या होता है, जिसकी विशेषता बताई जाए, और विशेषण क्या होता है, जिस शब्द के द्वारा विशेषता बताई बताई जाए। तो देखिए चरम सीमा, चरम सीमा अगर देखें तो इस सीमा की विशेषता बता रहे हैं कि चरम तक पहुंच गई है सीमा, तो इसमें तो कर्मधारय समास है, चरम तक पहुंच चुकी है जो सीमा। ये नीलाकाश यानी कि आकाश नीला है, आकाश की विशेषता बता रहे हैं अपने नीले शब्द के द्वारा, तो नीला है जो आकाश, ये अपने इसमें भी कर्मधारय समास है। और देखिए बदबू की अगर देखें तो बद है जो बू, बद है जो बू, यानी कि बद बदबू की मतलब जो अपने बू है उसकी विशेषता बता रहे हैं, तो बद है जो बू, इसमें भी अपने कर्मधारय समास है। लेकिन देखिए धर्माधर्म में अगर देखें धर्माधर्म, तो इसमें अपने द्वंद्व समास है, द्वंद्व समास। और द्वंद्व समास का भी अगर थोड़ा डीप देखें तो कौन सा द्वंद्व समास है इसमें, इसमें अपने विकल्पक द्वंद्व है, विकल्पक द्वंद्व यानी कि धर्म, धर्म या अधर्म, इसका अगर समास विग्रह करेंगे तो धर्म या अधर्म, धर्माधर्म हो जाएगा। ऑप्शन सी है इसका करेक्ट आंसर। इसमें अपने द्वंद्व समास है, द्वंद्व समास, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, अमीय निम्न में से किसका तद्भव शब्द है? क्या हो जाएगा इसका आंसर? अमीय। तो देखिए तत्सम तद्भव, इसका भी कभी कभी एक प्रश्न पूछ लिया जाता है। तो देखिए अमीय अगर देखें तो ये अपने पर्यायवाची भी देख लें तो किसका है, अपने अमृत का पर्यायवाची शब्द होता है, सुधा अमृत, तो अपने अमृत का तद्भव शब्द हो जाएगा। अमृत अपने क्या है, यह तत्सम शब्द है, और अमी अपने क्या है, तद्भव शब्द है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, क्रोध मनुष्य को नष्ट कर देता है, रेखांकित शब्द में संज्ञा कौन सी है? तो देखिए संज्ञा से अपने bstc एग्जाम में अक्सर प्रश्न नहीं पूछे जाते हैं, लेकिन 2019 का अगर पे, पेपर देखें तो संज्ञा से भी प्रश्न आया है, वचन से भी प्रश्न आया है, काल से भी प्रश्न आया है। तो ये टॉपिक भी आप थोड़ा थोड़ा देख कर जाइए। तो देखिए क्रोध मनुष्य को नष्ट कर देता है, रेखांकित शब्द में देखिए रेखांकित यहाँ पर किया नहीं है, यहाँ पर ये आप मान लीजिए मनुष्य, मनुष्य का आप देख लीजिए मनुष्य में पूछा गया है, यहाँ पर रेखांकित हुआ नहीं है टाइपिंग मिस्टेक से। तो मनुष्य में अपने कौन सी संज्ञा है? तो देखिए मनुष्य ये पूरी जाति का बोध करा रहा है, पूरी जाति का, तो इसमें जातिवाचक संज्ञा हो जाएगा, जातिवाचक। और अगर क्रोध की बात करें, क्रोध, तो क्रोध अपने क्या है, भाव का बोध करा रहा है, भाव का, तो ये क्रोध में अगर पूछा जाता तो ये अपने भाववाचक संज्ञा है। और मनुष्य में अगर पूछा जाए तो अपने ये जातिवाचक संज्ञा है। मनुष्य आ जाए, नर आ जाए, नारी आ जाए, यहाँ तो अपने ये जातिवाचक संज्ञा का उदाहरण है, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन चौदह है, वाक्य रचना में कर्म व कर्म का विस्तार क्या कहलाता है? तो देखिए वाक्य रचना अपने संरचना की दृष्टि से या बनावट की दृष्टि से अगर देखें तो उसमें हम पढ़ते हैं कर्म और कर्म का विस्तार। देखिए वाक्य में हम दो पढ़ते हैं, एक तो अपने पढ़ते हैं उद्देश्य और एक पढ़ते हैं अपने विधेय। विधेय तो उद्देश्य क्या होता है अपने कर्ता, कर्ता और कर्ता का जो विस्तार होता है तो अपने ये इसको उद्देश्य कहते हैं। और विधेय किसे कहते हैं? तो कर्म और कर्म का विस्तार, इसके अलावा क्रिया, क्रिया और क्रिया का विस्तार, ये क्या कहलाता है अपने विधेय कहलाता है। तो ऑप्शन बी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। यहाँ पर कर्म व कर्म का विस्तार पूछा है तो अपने विधेय हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, इसको विधेय बोलते हैं। अगला प्रश्न है, संरचना या बनावट के आधार पर वाक्य मुख्यतः कितने प्रकार के होते हैं? तो देखिए संरचना या फिर बनावट के आधार पर अगर देखें तो वाक्य तीन प्रकार के होते हैं, तो ऑप्शन बी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। तीन प्रकार कौन कौन से? तो देखिए सरल वाक्य, जिसको साधारण वाक्य के नाम से भी जानते हैं, सरल या साधारण वाक्य। इसके अलावा दूसरा देखें तो संयुक्त वाक्य, पहला अपने सरल वाक्य, दूसरा संयुक्त और तीसरा अपने मिश्र वाक्य, मिश्र वाक्य होता है तीसरा। तो अपने तीन प्रकार हो जाएंगे, ऑप्शन बी है इसका करेक्ट आंसर। क्वेश्चन सोलह है, प्री डीएलएड परीक्षा कब होगी, यह वाक्य किस प्रकार का है? देखिए ऐसे प्रश्न तो पूछे गए नहीं है, लेकिन आपकी एक समझ विकसित करने के लिए मैंने ये प्रश्न शामिल किया है। इस प्रकार के प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो देखिए प्री डीएलएड परीक्षा कब होगी, ये किस प्रकार का वाक्य है? इसमें ये प्रश्न पूछा गया है, प्रश्न पूछा गया है, तो ये किस प्रकार का वाक्य हो जाएगा अपने? देखिए इस चारों ऑप्शन में अगर देखें तो ये चार ऑप्शन गलत है, यहाँ पर थोड़ी टाइपिंग मिस्टेक हुई है। ये अपने प्रश्नवाचक वाक्य हैं, प्रश्नवाचक वाक्य हैं, क्योंकि इसमें प्रश्न पूछा गया है कि प्री डीएलएड परीक्षा कब होगी और आगे ये क्वेश्चन मार्क दे रखा है। तो इस प्रकार के जो भी प्रश्न होते हैं, मतलब जो वाक्य होते हैं जिसमें प्रश्न पूछा गया हो, कोई सवाल किया गया हो, वो अपने प्रश्नवाचक वाक्य होते हैं। तो इसमें चार ऑप्शन में अपने प्रश्नवाचक नहीं दे रखा है, तो ये थोड़ी टाइपिंग मिस्टेक हो गई, यहाँ पर आप ध्यान रखें, प्रश्नवाचक वाक्य हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। ऑप्शन कोई सा भी सही नहीं है इसमें, प्रश्नवाचक आप ध्यान रखें, ये थोड़ी टाइपिंग मिस्टेक है। अगला प्रश्न है, राम श्याम व लता पढ़ रहे हैं, उपयुक्त वाक्य का प्रकार क्या हो जाएगा? तो देखिए राम श्याम व लता पढ़ रहे हैं, उपयुक्त वाक्य किस प्रकार का है? तो देखिए अधिकतर इसमें आंसर क्या करेंगे, साधारण वाक्य नहीं करेंगे, इसमें संयुक्त वाक्य करेंगे या फिर मिश्र वाक्य करेंगे। लेकिन देखिए आप ध्यान रखें, जब भी एक से अधिक कर्ता, एक से अधिक कर्ता भी हो सकते हैं। यहाँ पर कर्ता कितने हैं, राम श्याम और लता, ये तीन कर्ता हैं। अगर एक से अधिक कर, कर्ता मिलकर एक ही काम करें, एक ही क्रिया हो, यानी कि क्रिया क्या है अपने पढ़ना, एक से अधिक कर्ता हो सकते हैं, लेकिन क्रिया अगर एक ही हो तो वो किस प्रकार के वाक्य होते हैं? सरल वाक्य होते हैं, यानी कि साधारण वाक्य होते हैं। साधारण या सरल वाक्य ये होते हैं। तो आप ध्यान रखिए, यहाँ पर कर्ता कितने हैं? राम, श्याम, लता, ये तीन कर्ता हैं, लेकिन तीनों एक ही काम कर रहे हैं तो ये अपने सरल वाक्य हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर अगर होता राम पढ़ रहा है, राम पढ़ रहा है और लता क्या कर रही है, इंस्टाग्राम पे रील बना रही है, तो क्या हो जाता अपने दोनों काम अलग अलग हो गए, तो अपने संयुक्त वाक्य हो जाता, संयुक्त वाक्य। तो अपने ये तीनों एक ही काम कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, तो ये अपने साधारण वाक्य हो जाएगा। ऑप्शन ए है इसका करेक्ट आंसर। और संयुक्त वाक्य क्या होता है, अपने और लग जाता बीच में, यानी कि एक संयोजक शब्द लग जाता और अपने दो काम हो जाते हैं। जैसे राम पढ़ रहा है और लता कोई दूसरा काम कर रही है, तो अपने संयुक्त वाक्य हो जाता है। तो ऑप्शन ए इसमें हो जाएगा करेक्ट आंसर। क्वेश्चन अठारह है, हिंदी भाषा दिवस कब मनाया जाता है? क्या हो जाएगा इसका आंसर? देखिए हिंदी भाषा दिवस देखने से पहले आप ये क्वेश्चन देख लीजिए। आज सुबह मैंने आपसे पूछा था आठ घंटे पहले, राजस्थानी भाषा दिवस कब मनाया जाता है? ये अपने कम्युनिटी टैब में मैंने पूछा था यूट्यूब पर। तो देखिए राजस्थानी भाषा दिवस, इसके लिए 8400 लोगों ने वोट किया था, 8400 स्टूडेंट ने, और तिरासी परसेंट लोगों ने इसका आंसर क्या दिया था अपने 14 सितंबर दिया था। लेकिन देखिए राजस्थानी भाषा दिवस ये अपने गलत हैं, क्योंकि 21 फरवरी 21 फरवरी के दिन अपने राजस्थानी भाषा दिवस मनाया जाता है। तो इसका आंसर क्या होगा अपने राजस्थानी भाषा दिवस का? 21 फरवरी। इसका मात्र 10 परसेंट लोगों ने सही आंसर दिया था। और 14 सितंबर अपने क्या होगा? 14 सितंबर ये अपने क्या होगा? हिंदी भाषा दिवस अगर पूछ ले, हिंदी भाषा दिवस तो ये अपने 14 सितंबर होगा। और राजस्थानी भाषा दिवस अगर पूछ ले तो अपने 21 फरवरी होगा। तो देखिए यहाँ पर पूछा है मैंने हिंदी भाषा दिवस, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा अपने 14 सितंबर हो जाएगा। और राजस्थानी भाषा दिवस अपने पूछ ले, राजस्थानी भाषा दिवस तो ये अपने 21 फरवरी होगा। और 30 मार्च के दिन अपने राजस्थानी दिवस मनाया जाता है। राजस्थान दिवस अगर पूछ ले, राजस्थान दिवस तो 30 मार्च के दिन मनाया जाता है। और एक नवंबर एक नवंबर नवंबर उन्नीस सौ छप्पन के दिन अपने राजस्थान का एकीकरण का सातवां चरण पूरा हुआ था, यानी कि राजस्थान का संपूर्ण एकीकरण अपने एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन के दिन पूरा हो गया था। तो अपने इसका आंसर क्या हो जाएगा? अपने ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट आंसर। क्वेश्चन उन्नीस है अपने, खग का पर्यायवाची शब्द कौन सा नहीं है? क्या हो जाएगा इसका आंसर? खग। देखिए खग किसे कहते हैं? अपने पक्षी को कहते हैं। तो देखिए द्विज, नभचर, विहंग, विलोचन, क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए द्विज है, नभचर है, विहंग है, लेकिन विलोचन अपने आंख का पर्यायवाची शब्द है। आंख या नेत्र को अपने कहते हैं विलोचन। तो ऑप्शन डी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। द्विज, नभचर, विहंग अपने खग के पर्यायवाची शब्द हैं। अगला प्रश्न है, पर्यायवाची शब्द संबंधित ये भी अपने राकेश, शशांक, मयंक, इंदु, सुधाकर ये किसके पर्याय हैं? तो देखिए राकेश आ जाए, शशांक आ जाए, मयंक, इंदु, सुधाकर ये अपने चांद या चंद्रमा के पर्यायवाची शब्द हैं। तो ऑप्शन ए हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। राकेश, शशांक, मयंक, इंदु, सुधाकर अपने चंद्रमा के पर्यायवाची शब्द हैं।
अगला प्रश्न ये भी अपने पर्यायवाची शब्द से संबंधित है। देखिए ऐसे प्रश्न करने के लिए आपको थोड़ा अच्छे लेवल का नॉलेज होना चाहिए। ये अपने चार ऑप्शन दे रखे हैं, इसमें सुमेलित कौन सा नहीं है विकल्प। तो देखिए लल, ललना, ललना के पर्यायवाची शब्द क्या होते हैं अपने? वामा, कामिनी, स्त्री, वनिता, औरत, ये अपने क्या है? ललना के पर्यायवाची यानी कि स्त्री के पर्यायवाची शब्द हैं। तो ये विकल्प एकदम सही है। स्वर्ण अगर देखें, स्वर्ण यानी कि सोने के पर्यायवाची शब्द क्या होते हैं अपने? कनक, कंचन, हिरण्य, हाटक, ये सभी अपने क्या है? सोने के पर्यायवाची शब्द हैं। तो ये भी एकदम सही है। नीर, नीर यानी कि जल के पर्यायवाची शब्द क्या होते हैं अपने? तो देखिए सलील, उदक, अंबु, तोय, ये अपने क्या होते हैं? नीर के पर्यायवाची शब्द होते हैं, बिल्कुल सही है। लेकिन देखिए कमल के पर्यायवाची शब्द अगर देखें तो जलधि, निर्धि, रत्नाकर, अंबुधि, ये नहीं होते हैं। ये किसके होते हैं अपने? ये जलधि, निर्धि, रत्नाकर, अंबुधि अपने समुद्र के पर्यायवाची शब्द हैं। तो अपने ऑप्शन, ऑप्शन डी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। ये सुमेलित नहीं है, बाकी सभी सुमेलित हैं। और देखिए कमल के पर्यायवाची शब्द अगर देख लें कमल के, तो ये क्या होते हैं अपने? जलज होता है, नीरज होता है, अंबुज होता है, ये अपने कमल के पर्यायवाची शब्द होते हैं। तो ये अपने ये सुमेलित नहीं है, ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन बाईस है, अल्पज्ञ का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? अल्पज्ञ। देखिए अल्पज्ञ, ज्ञ मतलब जानने वाला, अल्प मतलब कम जानने वाला। तो देखिए अल्पज्ञ का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? उल्टा अपने सर्वज्ञ, कम जानने वाला, और इसका उल्टा अपने सब कुछ जानने वाला सर्वज्ञ। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा विलोम युग्म सही नहीं है? क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए कौन सा विलोम युग्म सही नहीं है अपने? संपत्ति, विपत्ति, बिल्कुल होता है संपत्ति विपत्ति। संपत्ति का विलोम शब्द क्या होता है अपने? विपत्ति होता है। इष्ट का क्या होता है अपने? अनिष्ट होता है, ये भी एकदम सही है। उर्वर का क्या होता है अपने? ऊसर होता है, ये भी एकदम सही है। और अपने ये चौथा ऑप्शन यहाँ पर हाँ टाइप नहीं हुआ है, तो आप देखिए इसका क्या था ऑप्शन अपने? अचल, अचल का नाचल, तो ये ऑप्शन है यहाँ पर। तो देखिए अचल का नाचल नहीं होता है, अचल का क्या होता है अपने? चल होता है, चल। तो आप ध्यान रखिए अचल का अपने चल होता है, तो अपने ऑप्शन डी सही नहीं है, बाकी सभी विलोम शब्द सही। क्वेश्चन चौबीस है, आर्द्र शब्द का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? तो देखिए आर्द्र का विलोम शब्द क्या हो जाएगा अपने? नम, शुष्क, गमगीन, या फिर इनमें इनमें से कोई नहीं, तो शुष्क हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। आर्द्र का विलोम शब्द अपने शुष्क हो जाएगा, एकदम सही उत्तर। क्वेश्चन पच्चीस है, अन्न अन्य का क्रमशः अर्थ प्रकट करने वाला शब्द युग्म क्या है? तो देखिए अन्न और अन्य, इनका अर्थ क्या क्या हो जाएगा अपने? तो देखिए अन्न किसे बोलते हैं? अन्न का मतलब क्या होता है? अनाज होता है, अनाज। और अन्य का मतलब क्या होता है? अन्य यानी कि कोई दूसरा, दूसरा, तो अनाज व दूसरा हो जाएगा क्रमशः अपने, अनाज दूसरा, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है। अन्न और अन्य अपने अनाज व दूसरा सही हो जाएगा। इसी प्रकार अगर पूछ ले दंश और दंश युग्म का सही अर्थ युग्म कौन सा हो जाएगा? तो देखिए पहले वाले दंश ये किसको किसे बोलते हैं अपने ये दंश? तो ये अपने डंक होता है, डंक, डंक उसको बोलते हैं ये दंश। और सेकंड वाला जो अपने दंश है ये ये अपने क्या होता है, एक तरह से दांत से काटने की क्रिया, दांत से एक तरह से काटने की क्रिया जिसको चुभन भी बोलते हैं, चुभन। तो अपने डंक और चुभन हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। पहले वाले दंश का मतलब होता है डंक, डंक और दूसरे वाले दंश का मतलब होता है अपने चुभन। ऑप्शन बी है इसका करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है, जिसका अनुभव किया गया हो, इसके लिए वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? क्वेश्चन सत्ताईस। तो देखिए जिसका अनुभव किया गया हो उसको बोलते हैं अपने अनुभूत, अनुभूत। आप दूसरे ऑप्शन भी ढंग से वीडियो पॉज करके पढ़ सकते हैं। तो इसको अनुभूत बोलते हैं, ऑप्शन बी करेक्ट उत्तर है। जिसका अनुभव किया गया हो उसको अनुभूत बोलते हैं। क्वेश्चन अट्ठाईस है, वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द क्या है? तो देखिए वर्तनी की दृष्टि से इन चार ऑप्शन में अगर देखें तो शुद्ध शब्द क्या हो जाएगा अपने? सामग्री। देखिए सामग्री नहीं लिखते हैं, सामग्री लिखते हैं, सामग्री, तो ये अपने गलत है। प्रदर्शिनी, तो देखिए प्रदर्शनी नहीं लिखते हैं, क्या लिखते हैं? प्रदर्शनी, इस, इस प्रकार लिखते हैं, प्रदर्शनी, प्रदर्शनी नहीं आता है, प्रदर्शनी आता है। और अपने तृतीय इस प्रकार नहीं लिखते हैं, अपने तृतीय इस प्रकार लिखते हैं, ये तृतीय, ये ती छोटी नहीं आती है, इसमें बड़ी आती हैं, तो ये भी अपने गलत है। देखिए बाकी अपने अनुगृहित ये हो जाएगा एकदम करेक्ट आंसर। अनु, इसमें देखिए इसमें भी अपना अशुद्ध आ सकता है, अनुग्रहित नहीं आता है, अनुगृहित आता है। इस प्रकार मात्रा नहीं लिखती, ये इस प्रकार लगती है, तो ये अपने अनुगृहित हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। ये अपने एकदम शुद्ध है, अनुगृहित, option C correct answer. Question उनतीस है, पहाड़ टूट पड़ना मुहावरे का सही अर्थ क्या हो जाएगा? तो देखिए पहाड़ टूट पड़ना, इस मुहावरे मुहावरे का सही अर्थ क्या हो जाएगा? व्यक्ति का बड़ी विपदा में पड़ जाना या विपत्ति में पड़ जाना, पहाड़ के नीचे दब जाना। देखिए कभी भी मुहावरे का अर्थ एज it is नहीं निकालना है आपको, ये तो गलत हो जाएगा। अपने को असमर्थ मानना या फिर पर्वत के पर्वत से पत्थर का गिरना, तो देखिए ये भी गलत हो जाएगा, पर्वत से पत्थर का गिरना। बाकी अर्थ कौन सा इसका सही निकल रहा है अपने? व्यक्ति का बड़ी विपत्ति में पड़ जाना, यानी कि पहाड़ टूट गया एक तरह से, बड़ी विपत्ति में पड़ गया व्यक्ति, तो ऑप्शन ए हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। क्वेश्चन तीस है, जवाब नहीं सूझना के लिए मुहावरा क्या हो जाएगा? तो देखिए कोई जवाब नहीं सूझना, इसके लिए मुहावरा क्या हो जाएगा अपने? फूले ना समाना। देखिए फूले ना समाना का मतलब क्या होता है? अत्यधिक खुश हो जाना, खुश होना, तो ये तो अपने गलत है। गाल बजाना ये भी नहीं है। पो बारह होना, पो बारह होना का मतलब क्या है? एक तरह से चारों ओर से लाभ, बहुत अधिक लाभ प्राप्त करना या चारों ओर से लाभ, तो ये भी अपने गलत है। बगले झांकना हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। बगले झांकना मतलब कोई उत्तर नहीं सूझना, यानी कि किसी बात में फंस जाना, जवाब नहीं सूझना, तो ऑप्शन डी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, ये अपने बगले झांकना। तो दोस्तों ये थे इस वीडियो के तीस महत्वपूर्ण प्रश्न, और एक सिंपल सा प्रश्न मैं आपसे पूछ रहा हूँ, चांदी का जूता मारना या फिर चांदी का जूता, इस मुहावरे का उपयुक्त अर्थ क्या हो जाएगा अपने? महंगी वस्तु, रिश्वत, अनुपयोगी वस्तु या अमीरी का दिखावा करना। क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर? आप कमेंट करके बताइए, जिसका सही आंसर होगा उसको मैं लाइक कर दूंगा। और वीडियो अच्छा लगा है तो आप लाइक ज़रूर करें, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।